यूपी में नौ सीटों पर होने वाले विधान सभा उपचुनाव में सभी दलों ने अपनी पूरी ताकत जोंग दी है उपचुनाव में सीधा मुकाबला समाजवादी पार्टी और भारतिय जनता पार्टी के बीच है वैसे तो कुल दस सीटों पर उपचुनाव होने थे लेकिन मिलकी पूर विधान सभा सीट का मामला कोट में होने की वजह से वहां अब भी चुनाव नहीं हो रहे हैं कटहरी, फूलपुर, कुंदरकी, मीरापुर, मंजवा, करहल, शीशामू, खैर और गाजियाबाद की सीट पर उपचुनाव हो रहे हैं 9 सीटों पर हो रहे ये उपचुनाव 2027 में होने वाले विधान सभा उपचुनाव का सेमी फाइनल माना जा रहा है सीधा मुकाबला बीजेपी और समाजवादी पार्टी में है समाजवादी पार्टी ज्यादा से ज्यादा सीटें जीत कर बताना चाहती है कि लोग सभी चुनाव में 37 सीट पर उसे जो सफलता मिली थी वो तुका नहीं थी जबकि BJP 9 में से ज्यादा सीटें जीत कर समाजवादी पार्टी से लोग सभी चुनाव में मिली हार का बदला लेना चाहती है जिन 9 सीटों पर उपचुनाव हो रहा है उनमें से 5 सीट पर BJP का कबजा था जबकि 4 सीटें समाजवादी पार्टी के खाते में थी अखिलेश यादव बार बार ये दावा कर रहे हैं कि अगर जनता ने 9 में से 7 सीटें भी BJP को हरवा दी तो UP में मुख्यमंत्री बदल जाएगा जबकि BJP ने उपचुनाव में जीत के बंटोगे तो कटोगे का नारा दिया है और UP में BJP के लिए प्रचार कर रहा हर नेता यही नारा दोहरा रहा है BJP ने सभी 9 सीटों पर अपनी पूरी ताकत लगा रखी है हर सीट पर कम से कम दो मंत्रियों को जीत की जिम्मेदारी दी गई है मुख्यमंत्री, योगी, आदित्यनात, खुद हर विधान सभी सीट पर तूफानी दौरे कर रहे हैं सभी नेताओं और कार्यकरताओं से चुनाव प्रचार का फीड़ बैक लिया जा रहा है RSS के नेताओं को भी चुनाव में बड़ी जिम्मेदारी दी गई है दूसरी तरफ, समाजवादी पार्टी लोगसभा चुनाव की तरह इस बार भी अखिलेश यादव के चेहरे पर चुनाव लड़ रही है और अपने पीडिये के नारे को बुलंद कर रही है समाजवादी पार्टी को उम्मीद है कि जैसे लोकसभा चुनाव में पीडिये के नारे ने उसे बड़ी काम्याबी दिलाई थी, इस बार भी पीडिये का नारा काम्याब होगा कुंदर की, करहल, कटहरी, फूलपुर में समाजवादी पार्टी का पलड़ा भारी नजर आता है, जबकि बाकी पांच सीटों पर सपा और भाजपा में कांटे की टक्कर है करहल से अखिलेश यादव खुद विधायक थे, लेकिन कन्नौज से लोकसभा का चुनाव जीतने के बाद उन्होंने करहल सीट से इस्तीफा दे दिया करहल से अखिलेश यादव ने अपने भतीजे तेज प्रताप यादव को उम्मीदवार बनाया है जबकि कटहरी से सांसद लालजी वर्मा की पत्नी उम्मीदवार है उपचुनाव के दौरान दोनों दलों में जुबानी जंग भी खूब चल रही है समाजवादी पार्टी ने बीजेपी के नेताओं पर शासन प्रशासन की मदद से धांधली और गुंड़ई करने का भी आरोप लगाया है और कई बार चुनाव आयोग में शिकायत भी की है